नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टार्गेट वीद आलोग ऑनलाइन क्लासेज में जो आपकी वास्तों में सारी नीट पे खरी उतरती है और आपकी फेवरेट कोचिंग बनती जा रही है हम लोग एक नए बेच के साथ प्रवेश तो किये हैं लेकिन वो हमारी जितनी उसाह थी ले आने की उससे ज्यादा अथक परिश्रम आपका था यह आपके अथक परिश्रम और लंबे संघर्स के परिडाम कही है जो इतनी जादा शंख्याओं में पहली बार UPSI की वेकेंसी आई और हमने उसको एक बार फिर से प्रमारित करने के लिए कि क्या हम आपकी अपेक्छाओं पे खरे उतरते हैं हम सब फिर एक जुटो कर आप लव्यबैच किसके लिए UPSI आपके सपनों को सजोने के लिए क्यूंकि आप लोगों ने 2016 से देखा है क्या कंडिशन रही है वो कंडिशन जो रही है उसके बाद आपके मांग बरती मांगों को देखकर फिर से आपके लिए एक सुनहरा मौका आपके द्वार पर आपके अगर कोई आया है तो वो इतना महत्वपूर पद जिसका सपना आप देख रहे थे तो इस देखे हुए सपने को और सजोए हुए अपने रंगीन सपनों को खत्म मत होने दीजिएगा यह बहुत मजबूत अवशर है बहुत महत्वपूर अवशर है इसे चूकने मत है और वो चूक जाना उस अउसर को खत्म कर देना उसके जीवन पर प्रश्ट चिनने लगा देता है और आपको याद होगा कि प्रिथ्वीरा चोहान के लिए चन्रवर्दाई ने कहा था कि अगर आज आज के छण में तुम चोहान चूक गए तो पूरे जीवन तुमारी ज 27 गर्ज अंगुल अष्ट प्रमारता उपर सुल्तान है मत्चूको चोहान मतलब समझ रहें आप क्या है यह एक आपके लिए बहुत सुनाहरा मोका है बहुत सुनाहरा अवशर है UPSI इतने धेर सारी पदों के साथ इतनी भरपूर संख्या में आपके लिए आई हुई लग हम तो लगे ही है आप लग जाई है और इस एक लग बैच के लिए हम बिलकुल प्रयासरत में और हम चाहते हैं कि आप भी अपने प्रयासरत में राकर अपने सपनों को पूरा करें क्यूंकि मुझे पता है यह एक ऐसा पद होता है जब व्यक्ति के सरीर पर वो इस्टार सज इसका, मुझे अभीमान है कि मैं हूं अंग वर्दी का बड़ी किसमत से मिलता है यह खाकी रंग वर्दी का तो आईए कलव एसांट जूरू करते हैं एक लग भीच में इसमें आप जहां हमारे साथ जुड़े हैं हमारी संस्था के साथ जुड़े हैं मैं वहां एक बात जाना चाहूंगी कि यह है हमारा वाट्सप नमबर यह हमारा वाट्सप नमबर 739803575 यह हमारे एंट्री के लिए UPSI जो एकलब वी बेच 2021 में आरम्ड हुआ है उसके लिए में इस 400 के माक्स में जो सबसे इंपोर्टेट्ट आपके लिए पोर्सन बनता है मैथ रीजिनिंग सब इन सब के बनता हे डाहे वह पॉलिटिकल सायंश यानी प् convention siteker और फिर बनता है मूलुदी तो समझ झी इसमें मूल विटी तो हमारे सर आरंब कर दिये हैं quality आप मेरे साथ पढ़ेंगे यानि आप मेरे साथ भारत की राज विवस्ता को पढ़ेंगे अब भारत की राज विवस्ता को इस प्रकार पढ़ना है एक भी question जा देना पाए मैं नहीं चाहते हूं कि आपका एक भी question इस topic से चला जाए यह मेरी खुद की जिन्मेदारी यह मेरी जिन्मेदारी है कि मैं जितने प्रकार के जैसे भी question जिस topic से पूछे जाते हैं मैं लाकर आपके समख चुदू और आपका मात्रों मात्र एक नैतिक करतब है कि आप उसके गहन अर्दियान करें practice करें और आप उसको कर जाए बस आपका यह कारे है तो देखे इसको सुरू करते हैं भारती राजविवस्था भारती राजविवस्था हम लोग क्या करते हैं अब आरंब करते हैं अच्छी वेकेंसी है अच्छा मौका है तो इसको हाँ से गमाना नहीं है भारती राजविवस्था में हम लोग क्या करेंगे एक महत्पूर टॉपिक है भारती राजविवस्था का भारत का संभिधान भारत का संभिधान जिसकी प्रिष्ट भूमी जो किस पर डिगा हुआ है यानि अगर किसी भी देश के संबिधान का निर्मार करना हो तो सबसे पहले क्या करना पड़ता है तो सबसे पहले एक संप्रभु संस्था का निर्मार करना पड़ता है किसका निर्मार करना पड़ता है संप्रभु संस्था का और ऐसी सरवोच निकाया संप्रभु संस्था क् सकती क्या हो सकती है समविधान सभा बहुत महतुपूर है और मुझे लगता है और आपने अगर देखा होगा question इसका UPSI, ISPCS और जितने भी states के exam से उसमें सब में इस से question बनता है किस से बनता है संविधान सभा के गठन से बनता है संविधान सभा के गठन की प्रक्रिया से बनता है संविधान सभा में जो चुना हुए जो प्रक्रिया थी जो समीतियां थी समीतियों को निर्मार किया गया और एक तरफ उनके अध्यच बनाए गए इनसे क्विश्चन बनता है इन पर ले भारत की संविधान सभा भारत की संविधान सभा बहुत इंपॉर्टेंट है मैंने बताया जैसा कि इसमें क्या-क्या पढ़ना है हम लोगों को देखे भारती राजमवस्था हम पढ़ाएंगे इसके अलावा हमारे जो भी क्वेस्टेंस आपको आते हैं सारे टॉपिक से वो भी देखेंगे प्लस पढ़ाने में हमें क्या-क्या लेना है क्या-क्या इस लेबर से हम बाद में उस पे भी चर्चा करेंगे लेकिन अभी देखें कांश्टिट्वेंट इसेंबिली में हम क्या-क्या पढ़ सकते हैं संविधान सभा की मांग बहुत इंपोर्टेंट है संविधान सभा की मांग संविधान सभा का गठन ऐसे संविधान सभा के गठन की प्रक्रिया ऐसे संविधान सभा के गठन की प्रक्रिया संविधान सभा के लिए बनाई गई समीटिया और उनके अध्यच हम क्या कर ले इन सब को अगर पढ़ ले तो आपको लगता नहीं है कि हमारे यहां से तो question साल्व हो ही जाएंगे गठन की प्रक्रिया क्या है गठन की प्रक्रिया जब उसका चुना हुआ जुलाई 1946 में हम तब की बात कर रहे है 389 सदस्यों के लिए हुआ फिर 93 रियासत थी यह तो किस प्रकार बाद में चलके 296 सदस्यों इन सब पर हम चर्चा करेंगे किसको कितने उमत मिले इस पर चर्चा करेंगे सम्विधान सभा की मांग सबसे पहले सम्विधान सभा की मांग किसने की राष्टे आंगोलन के दौरान ऐसी मांगे कब तक बढ़ती रही और हर बार अधिदेशन जो होता रहा उसकी अध्यच्छता लोग करते रहे तो किस प्रकार इसमें परिवर्तन और मांग की प्रक्रिया में आधुनिकपन आता रहा हम लोग क्या करेंगे इन पर चर्चा करेंगे तो पढ़ेंगे क्या सम्विधान सभा यानि Constituent Assembly जिसमें इतनी प्रक्रियाओं के मादिम से हम लोग आगे चलेंगे भारत की सम्विधान सभा की अगर बात करें तो याद रखेगा सबसे पहले अगर मैं यह कहूं कि सबसे पहली बार सम्विधान सभा का विचार कहीं आया तो वह इंग्लेंड में आया इंग्लेंड के सर हेनरी मेन ने सबसे पहले सम्विधान सभा के विचार का प्रतिपादन किया किसे ने किया इंगलेंड के sir henery man ने किया किन्तू इसे व्योहारिकता अगर किसी ने प्रदान की पूरे विश्व में तो इसे अमेरिका और फ्रांस द्वारा व्योहारिकता प्रदान की गई है अमेरिका और फ्रांस द्वारा इसको प्रदान की गई किन्तु इसकी सबसे पहली मांग सर हेनरी में जो की इंगलेंड के थे उन्होंने किया था अब आते हैं भारत में क्योंकि किसी भी देश के शम्मिधान निर्मार की पहली शर्त होती याद रखेगा किसी भी देश के सम्मिधान निर्मार की पहली शर्त क्या होती है एक निकाय कैसी निकाय ऐसी संप्रभु निकाय ऐसी सर्वोच निकाय जो क्या करती हो तो जो अपने देश के सम्मिधान का निर्मार करती हो इसलिए संभिधान निर्मार का सबसे महत्पूर अंग क्या होता है संभिधान सभा संभिधान सभा क्या है तो संभिधान सभा एक ऐसा सर्वोच संप्रव निकाए जो जन्मानस की आकांचाओं को पूरा करता है और एक ऐसा पटल है जिस पटल पर बैठ कर जन्मानस के चुने हुए प्रतनी अपने देश के लिए संभिधान का निर्मार करते हैं आएए देखते हैं संभिधान सभा क्या है तो संभिधान सभा एक सर्वोच और संप्रव निकाए है एक सर्वोच और संप्रव निकाए है अर्थात एक पटल है जिस पर बैठ कर देश के संभिधान का निर्मार किया जाता है अईसे संभिधान सभा की सबसे पहली मांग किसने की इंगलेंड में सर हेनरी में द्वारा की गई सर हेनरी में द्वारा प्रथम बार विचार प्रकिपादित किया गया यानि पहली बार किसी ने ऐसा विचार दिया कि किसी भी देश के संभिधान के लिए संभिधान सभा का होना अनिवारे है तो सर हेनरी में थे किन तो ऐसे संभिधान सभा के विचार को ऐसे संभिधान सभा के विचार को पहली बार वेवहारी करूप प्रदान किया कहा पूरे विश्व में भारत में अगर हम बात करेंगे वेवहारी करूप तो 1946 केबिनेट मिशन आएगा वेवहारी करूप अगर किसी ने प्रदान किया तो अमेरिका और फ्रांस द्वारा प्रदान किया गया अमेरिका और फ्रांस द्वारा प्रदान किया गया इसके बाद भारत में राश्ट्री आंदोलनों के दोरान सम्विधान सभा की मांग लगातार होती रही इसकी मांग कम नहीं हुई है भारत में इसकी मांग भारत में लगातार हो रही है क्लियर है यहां अब देखिए यानि अगर भारत में इसकी मांग हो रही है तो पहले आए यहां पर कि भारत में क्योंकि हम लोग भारत के सम्विधान सभा को पढ़ रहे हैं हम लोग भारत के सम्विधान सभा को पढ़ रहे हैं इसलिए भारत में सम्विधान सभा की पहली मां सर प्रथम किस ने संविधान सभा की बात की थी तो सर प्रथम बात किया था बाल गंगाधर तिलक ने बाल गंगाधर तिलक ने सर प्रथम इसकी मांग की थी और किस के माधियम से किया था तो अपने स्वाराज बिधेयक के माधियम से किया था राश्ट्री आंदोनन के दौरान सरप्रथम संभिधान सभा की मांग 1895 में बाल गंगा धर्तिलक ने स्वराज बिधेयक के माधियम से किया था यहां तक क्लियर है 1895 के पहले भारत में घटना घट चुकी है 1895 के पहले भारत में 1885 में कांग्रेश स्थापना हो चुकी है इस पकार माना जाता है कि यह कांग्रेश की ही देन है कि लोगों के मन में आम जन्मानस के मन में स्वराज की भावना आ रही अपने राजी की भावना आ रही इसलिए लोग क्या कर रहे हैं, तो स्वाशासन चलाना चाह रहे हैं, होम रूल लीग अंदोलन चला रहे हैं, तो यह क्या था, 1895 में सम्विधान सभा की पहली मांग किस ने की थी, तो बाल गंगा धर तिलक ने की थी, स्वाराज विधेयक के माधियम से किया था, इसके बाद देखिए, मैं आपको सम्विधान सभा के वो पहलू, जो क्रम वाइज है, जिसमें मांग की और उसके बाद, सम्विधान सभा अपनी मांगों के अनुसार कैसे आगे आधुनी खोकर पनपता चला गया, इस पर चर्चा करेंगे, यानि आज का जो लेक्चर है, पहला बहुत इंपोर्टेंट है, सम्विधान सभा के बारे में, जिस सिक हमेशा क्विश्चन पनते हैं, हम लोग इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहले पढ़ेंगे सम्विधान सभा की मांग, फिर हम पढ़ेंगे सम्विधान सभा का गठन, फिर हम उसकी प्रक्रियाओं पर आएंगे समीती अध्याच कैसे बने और कैसे संविधान सभा चुनाव करके आगे बढ़ता है क्लियर है फिर हम लोग आज का संविधान सभा जो 24 जनुवरी 1950 आखरी था उसके बाद 26 जनुवरी 1950 के रूप में परिवर्तित हुआ हम लोग तब की बात करेंगे फिर हम लोग आ क्या है टो यहीं ग्रूंत ऊच्छ को इसकी अधिकार है जितने करता रहा है इसलिए क्या कारे ہو रहा है तो यह समझ लीजे कि अपने देश के भवश्य की नितियों के निधारण के लिए एक ऐसा प्ठल बनाया या जा रहा है 922 में 1922 इस्वी में महात्मा गांधी जी ने भी कहा महात्मा गांधी जी ने भी इस बात को उठाया कि भारती सम्विधान देखिए इसमें करम से पढ़ा रहे हैं बहुत इंपोर्टेंट है आपको समझना है ये सब क्वेस्चन बनके आते हैं भारती सम्विधान भारतीयों की इच्छा नुसार होना चाहिए भारती सम्विधान कैसा होना चाहिए भारतीयों की इच्छा नुसार होना चाहिए फिर क्या का रहे हैं 1922 के बाद 1924 में कांग्रेश द्वारा इस मांग को रखा गया कांग्रेश ने भी क्या कहा कि भारत के संविधान निर्मार के लिए एक संविधान सभा का गठन आवश्यक है इन्हों ने कहा स्वराजविदेख के माधियम से कि संविधान सभा की मांग होनी चाहिए जब ये कहते हैं सम्विधान मेरा जन्व सिद्य दिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा 1922 में महात्मा कान्दी कहते हैं भारती सम्विधान भारतियों की इच्छा रुसार होना चाहिए जिसके लिए ये स्वता अपने सम्विधान सभा का निर्वाचन करें फिर उसी बाप को 1924 में कांग्रेश द्वारा इस मांग को रखा गया और क्या कहा गया कि भारती सम्विधान के लिए सम्विधान सभा का अगठन आवश्यक है बेसिकली कब 1927 में मोतिलाल नहरू द्वारा 1927 में मोतिलाल नहरू द्वारा नहरू रिपोर्ट के माधियम से नहरू रिपोर्ट के माधियम से सम्विधान सभा को अनिवार्य बताया गया फिर 1924 और 1927 के बाद 1924 और 1927 के बाद कि अगर हम बात करें तो फिर सबसे पहले अगर 1924 और 1927 के बाद सबसे पहले किसी ने और चारिक रूप से यानि इतने अच्छे धंग से जो फॉर्मल तरीके से डाप्टिंग करके किसी ने मांगी और चारिक रूप से सम्विधान सभा की मांग इन राय द्वारा किया गया किसके द्वारा किया गया एम इन राय द्वारा किया गया याद रखेगा पहली बार इतने लोगों ने अपनी बातों को रखा लेकिन पहली बार उप्चारिक तरीके से किसी ने सम्विधान के लिए सम्विधान सभा की मांग रखी तो वो कौन थे एमेन राय थे जिसे ब्योहारी को और लोक प्रिय रूप प्रदान किया गया नेहरूजी के दुआरा जब ये लखनव और फैसपूर महाराष्ट में कांग्रेस अधिवेशन की अधिच्छता कर रहे थे तभी इन्होंने डिसाइड कर लिया था कि संभिधान सभा होगी और इन्होंने उसी अधिदेशन की अधिच्छता के दौरान ही 1946 में अपने उद्देश प्रस्ताव को भी समझ लिया था कि मुझे उस उद्देश प्रस्ताव को लाकर किस प्रकार अपनी उद्देशिका का गटन करना है यहाँ तक लियर है यानि अगर पूछा जाए करम तो संभिधान सभा की मांग 1895 आपको दिग्या बालगंगा धरतिलग 1922 महात्मा गांधी जी 1924 कांग्रेस कारे कारेडी द्वारा लेकिन 1927 मोती लाल नहरू द्वारा नहरू रिपोर्ट के माधियम से मांग की गई और इसके बाद औक चारिक बूप से अगर संभिधान सभा की मांग सबसे पहले किसी ने की थी तो वो किस ने की थी और आपको यही सब बताना होता है फिर सम्विधान सभाव की बात की जाए हम आरंब से चल रहे हैं और कहां तक चल रहे हैं हम आरंब से चल रहे हैं जहां तक सम्विधान सभाव को व्योहारिक तरीके से मान लिया जाएगा मान लिया जाएगा आप देखें क्या है इसके बाद एक अधिवेशन होता है 1934 में 1934 में अधिवेशन होता है बंबई में जिसकी अधिशता डाक्टर राजिन पुशात करते हैं हम उसकी बाद कर ले 1934 में 1934 में बंबई अधिवेशन हुआ था कांगरेस का जिसकी अधिशता की थी डाक्टर राजिन पुशाद ने और डाक्टर राजिन पुशाद ने इसमें जब अधिशता की थी तो इसकी मुख्य भुमिका के रूप में आये थे कांगरेस स्वराज पार्टी स्वराज पार्टी के द्वारा मुख्य भुमिका निभाई गे थी और क्या कहा गया था इनी के द्वारा चोर पूर्वक मांग की गई थी सम्विधान सभा की कब 1934 में 1934 में कांगरेस के स्वराज की मुख्य भुमिका इसमें दिखेगी आप सुराराज पार्टी की मुखी भूमिका दिखेगी जिसने 1934 बंबई अधिवेशन में मांग की है फिर क्या हुआ है 1936 में लखनों में अधिवेशन हुआ है लखनों में कांग्रेश के अधिवेशन में कांग्रेश के अधिवेशन में जिसकी अधिशता कौन कर रहा है तो 1936 में हुए कांग्रेश के अधिवेशन में जिसकी लखनों में हुई है उसकी अधिशता पंडित जवाहरलाल नहरू कर रहे है और यहीं पर क्या होता है तो यहीं पर एक मांग की जाती है कि बगएर वाहे हस्तचेप के क्या कर दिया जाए तो बगएर वाहे हस्तचेप के हमारे सम्विधान सभा का गठन कर दिया जाए यानि सम्विधान सभा किसकी है सम्विधान सभा हम भारतियों की है तो इसमें किसी अन्य का वाहे हस्तचेप ना हो किसी अन्य का द्वाय हस्त छेप ऐसे अजिवेशन में नहीं होना चाहिए फिर ये क्या होता है 1937 में हम धीरे धीरे आज रखिएगा 42 की और बढ़ रहे हैं जहां संभिधान सभा को मानेता प्राप्त हो जाएगी 1937 में फैजपुर कहां पर है महाराश्ट क्वेश्चन देखिए जो हम पढ़ा रहे हैं यह आधुनी कित्या मॉडर्न हिस्ट्री में भी क्वेश्चन बनते हैं दोनों के लिए आपका ठीक है कारेक कर रहा है 1937 में फैजपुर महाराश्ट के कांग्रेस अधिवेशन में इसकी अध्यच्छता भी जो मैंने कहा था कि एमें रायद्वारा प्रतिपादित और चारिक तरीके से संविधान सभा की मांग को अगर मोर्त रूप किसी ने प्रदान किया है तो पंडित जवार लाल नेरू ने किया है वो इन दोन अधिवेशन से कुष्टी हो जाती है 1937 फैजपुर महाराश्ट कांग्रेस अधिवेशन में पंडित नेरू जी यहाँ पर अध्यच्छता करते है और इस अध्यच्छता के दोरान ये क्या कहते है कि संविधान सभा जो गठित की जाएगी जो भी संविधान सभा के दाता के आधार पर होगी वियसक मता धिकार के आधार पर होगी याद रखिएगा सबमें किसी ना-किसी को अधार मानकर किसकी मान की गई है संविधान सभा की कैसे 1934 में देख लीचे कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस अधिवेशन में बंबई में जिसकी अधिशता डाक्टर राजन प्रशाद कर रहे हैं वहां भी मांग की गई है स्वाराज पार्टियों की मुक्य भूमिका थी संविधार सभा मुझे चाहिए 1936 में लखनाओं में कांग्रेस अधिवेशन किया गया इसके अधिश पंडी जवालाल नहरू रहे इन्होंने यहाँ वाह हस्तचेट के बगर संविधार सभा मांग की 1937 में फैश्पूर महाराष्ट कांग्रेस की अधिवेशन की अधिशता पंडी जवालाल नहरू करते हैं और क्या कहते हैं वैस्क मताधिकार के आधार पर संविधार सभा का गटन होना चाहिए अब देख लीजे क्या किया गया है 1949 में हरीपूरा के अधिवेशन में हरीपूरा कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे तिवर तरीके से इसकी मांग रखी गई कि हमने संविधान निर्माड के लिए एक संविधान सभा के निर्वाचन का अधिकार मिलना चाहिए लोगों ने मांग रखी और इन प्रक्रियाओं के माधियम से याद रखिएगा इन प्रक्रियाओं के माधियम से पहली बार ब्रिटिस सरकार ने अब तक हमने ये पढ़ा कि लोगों ने मांग की किसकी संविधान सभा की अब हम आदे की कडियों में पढ़ेंगे कि किश्पर का ब्रिटिस समराट ब्रिटिस सरकार हमारी मांगों को देना चाह रही है लेकिन उसका भी कुछ प्रलोगन है उसको भी वो पूरा कराना चाह रही है पहली बार ब्रिटिस सरकार द्वारा अगस्त प्रस्ताव पारित किया गया अगस्त प्रस्ताव 1940 पारित किया गया और क्या कहा गया कि भारती संबिधान बनाना भारतियों का काम है बारती संबिधान बनाना भारतियों का काम है किन्तु ऐसा वह तभी कर सकेंगे जब दूती विश्यूद में हमारा सहयोग करने और दूती विश्यूद की समाप्ती हो जाए उसके बाद तब आप बताईए अगर आप उस समय जन्मानस में होते तो क्या आप उसकी स्विक्रित करते आप अगस्त प्रस्ताओं का विरोध करते हमारे हां भी हुआ हमारे हां भी हुआ और उसके विरोध में क्या किया गया उसके विरोध में हमारे हां पहली बार सत्यागरा आंदोलन और दिलनी चलो आंदोलन आरंब कर दिया गया इसके विरोध में आरंब हुआ यानि अग अहली बार, सम्विधान सभा की मांग को स्विकार किया, सम्विधान सभा की मांग को स्विकार किया, क्लियर है, अब देखिए, अब जब भारतियों ने इसका विरोध किया और ये भी क्या हुआ, खत्म हो गया, फिर ब्रिटिस सरकार ने क्रिप्स मिसन 1942 भारत भेजा, और इस क्रिप्स निसन 1942 में भी सारे प्रावधान देने के बाद, सारे प्रावधान देने के बाद, लाश्ट में क्या कह दिया गया किन्तु भारती ऐसा कब कर सकेंगे भारती अपने संविधान सभा का निर्मार तब कर सकेंगे जब भारती यानि इसमें मान तो कर लिए असपष्ट रूप से ही सही ब्रिटिस सरकार ने मान लिया कि भारती संविधान निर्मार के लिए भारत क लोगों के खुद निर्वाचन के द्वारा बनाई गई एक संविधान सभा होनी चाहिए और ऐसा संविधान सभा जिनके द्वारा जिन प्रतिनिदियों के द्वारा बनाया जाए जो इसको भेज कर अपने प्रतिनिदी चेहनित करते हैं वही उस संविधान सभा में बैठके अपने जन्मानस के लिए सम्विधान का निर्माड करें लेकिन ऐसा कारे तब करेंगे जब दूती विश्रीद समाप्त हो जाएगा. क्या कहा गया? इसका भी विरोध हुआ और जब विरोध हुआ तो आपको याद है कि गांधी जी ने इसे पोस्ट डेटेड चेक कहा, पटावी सीता रमया जी ने इसे अगस्ट प्रस्ताओं का संसकरण मात्र कहा, जबाहल अलनेरु जी ने क्या कहा? आप क्रसिंग बैंक अपाना क्रसिंग बैंक एक टूबते हुए अत्वार टूटते हुए बैंक के नाम उत्तर दिनांकित चेक, हम इन सब पे भी जर्चा करेंगे, लेकिन आप पहले समझ लिजे कि अगस्ट प्रस्ताओं 1940 के दौ़ारा पहली बार अगर किसी ने स्विकार किया तो बेटिस सरकार ने स्विकार तो कर लिया कि भार्कियों के लिए एक संबिधान सभा होनी चाहिए, 1942 में इन्हों ने उसको भेजा, इसलिए कि अब आप बनाए, लेकिन मेरा ये कारे कर दे उसके बात भार्कियों ने एक तरफ से इंकार कर दिया, और इंकार करने के बाद पहली बार संबिधान सभा की मांग को ब्योहारिक रूप मिला, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन जो हम लिख रहे हैं, हम चले कहां से थी, 1895 थी और कहां पहुँचा है, 1946 तक, तो यहां तक बहुत इंपॉर्टेंट इसको समझिएगा, संबिधान सभा की पहली बात, इस पश्ट मांग और ऐसे संबिधान सभा को ब्योहारिक रूप अगर प्रदान हुआ या मिला, तो कहां मिला, कैबिनेट मिशन 1946 से, कैबिनेट मिशन 1946 से, और यही एक मात्र ऐसी कैबिनेट मिशन है, जो सम्विधान सभा का गठन कर देती है चुनाव कर देती है और उसी सम्विधान सभा के द्वारा भारत का सम्विधान निर्मित होता है इसलिए भारती सम्विधान के महतपूर कड़ियों में सबसे important कड़ी कोई है तो cabinet mission है जिससे सबने स्विकार किया और स्विकार करके सम् तो हम लोग कहां से चले थे भारती राजविवस्था में हमने आज तोपिक क्या लिया था भारत की शम्विधानजबालिया है था में अपको बताया कहां से आरंग वह हिए कि सबसे पहले 1895 में पहली बार कैसे इसकी मांग हूई जो आगे चलकर कहा तक आती है 1946 Cabinet मिशन तक आती है 1946 Cabinet मिशन तक आती है इसका मतलग कि भारती संभिधान सभा की सबसे पहली मांग अगर पूछा जाए 1895 के माध्यम से स्वराज भिधेयक और भारती संविधान सभा को व्योहारी को लोप्रिय रूप मिला किस अधिनियम दवारा मिला किस मिशन दवारा मिला तो कैबिनेट मिशन दवारा मिला और यही कैबिनेट मिशन संविधान सभा के निर्मार की मुख्य आधार शिला है और इसी के द्वारा भारती संविधान का गठन करने वाली संविधान सभा जो थी उसका चुनाव जुलाई 1946 में हुआ है तो आगे क्या कर दें आगे जो इसके मुख्य आधार सिला थी अगस्त प्रस्ताव क्रिप्स मिशन और कैबिनेट मिशन पढ़ लेते हैं फिर हम लोग इसके बाद संविधान सभा का चुनाव जो हुआ है 389 सरदस्यों का उसको पढ़ते हैं भारती संविधान सभा के पूर्व बनाई गई आधार शिला अर्थात संविधान सभा को मजबूत करने वाली अर्थात संविधान सभा का निर्मार करने वाली अगर प्रम को अधाशिला कोई है तो 1946 है किन्टू पहली बार अगर देखा जाए तो मांग स्विकार की गई है 1940 में तो अगस्त प्रस्ताव क्या है इसको भी देख लिया जाए तो याद रखिए भारत के संविधान तो जब जब हम पढ़ते हैं तो हम सबसे पहले संविधानी काल का विकास पढ़ते हैं जो कब से कब तक होता है 1773 के एक्ट से आरंब होता है और 1935 भारत शासन अधिनियम तक चलता है 1773 के एक्ट से आरंब होकर 1935 भारत शासन अधिनियम तक चलता है किन्टू मेन मुद्दा हमारे संविधान सभा का यहां से इसलिए हम क्या कर लेंगे इसको बाद में पढ़ेंगे हम पहले यहां पढ़ेंगे जो हमारे संविधान सभा के निर्मार में महत्पुर्भूमी का अगस्त प्रस्ताव 1940 देख लिजे अगस्त प्रस्ताव 1940 क्या है आठ अगस्त 1940 को यह अगस्त प्रस्ताव पारित हुआ है डेट भी याद रखिएगा और तर्क भी याद रखिएगा हम क्यों पढ़ रहें आठ अगस्त 1940 को यह प्रस्ताव पारित किया गया अध्यच थे लाड लिल लिटिगो अध्यच कौन थे लाड लिल लिटिगो तकालिन भारतिय वाइसराइव याद करी आठ आठावन के बा अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव पारित हुआ है क्लियर है यहां तक फिर देखिए इस अगस्त प्रस्ताव में कहा क्या गया इस अगस्त प्रस्ताव में कहा क्या गया तो कहा गया कि भहिया गवर्नर्स जन्रल की जो कारेकारेणी परिशद है गवर्नर्स जन्रल की जो कारे कारेणी परिसद है जो पूरे भारत के लिए विधी बना रही है जो सब के लिए नियमों का निर्मार कर रही है उसमें भारती सदस्यों की संख्या में वृध्य की जाएगी पहली बात क्या रखी गई है कि इसमें भारती सदस्यों की संख्या में वृध्य की जाएगी किसमें अगस्त प्रस्ताव 1940 में फिर क्या कहा गया भारत का सम्विधान भारतियों द्वारा ही बनाए जाएगा पहली बार अगस्त प्रस्ताव ने सम्विधान सभा की स्वीकृति प्रदान की भारत का सम्विधान भारतियों द्वारा ही बनाए जाएगा किन तू ऐसा वो कब कर सकेंगे तो ऐसा वो कर सकेंगे दूती विश्यूद के पस्चार अब प्रथम विश्यूद में नजर डालिए तो जब प्रथम विश्यूद चल रहा था तब कंडिशन क्या गटती है जब प्रथम विश्यूद चल रहा था तब प्रथम विश्यूद क दोरान कांग्रेस के साथ बैठक में ब्रिटिस सारकार ने ये कहा था कि अगर प्रतम विश्युद में आप भारती हमारा सहयोग करेंगे तो हम देश को जल्दी आजात कर देंगे और आप अपना सम्विधान बनाएं हम क्या कर देंगे हम यहां से अपने सारे अधिकारों को स सरजिन्थ के नाम से जाना गया लेकिन जैसे ही प्रतम विश्युद में 90,000 हमारे भारती मारे गए हमें समझ में आ गया कि हमारे साथ धोखा हुआ है कांग्रेस ने टोटली इस बात का मुद्दा बना लिया और अगस्त प्रस्ताओं का विरोधारं बगर दिया क्योंकि जिस सरकार ने प्रतम विश्युद के बाद हमारी मांग नहीं मानी दुति विश्युद के पस्चाप भारती अपना संविधान बनाएंगे इस मुद्दे पर सबसे पहले कांग्रेस बिरोध कर लेती और कांग्रेस क्या करती है इस मुद्दे पर बिरोध करने के लिए अप कोई भाई ना कोई पाई नारा लगाती है और इन सब के दिरोध में ही इन सब के दिरोध में ही पहली बार क्या किया जाता है तो आंदोलन चलाए जाता है और कौन से आंदोलन चलाए जाते हैं तो आंदोलन चलाए जाता है दिश से दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है क्य तो क्या कर देगी? काइंग्रेस ने इसके लिए 17-0-1-0-1-0-0-0-1-0-1-0-0-1-0-1-0-0-1-0-1-0-1-0-0-1-0 Paavnara Maharashtra से भ्यक्तिगरस सत्यागर आरब किया किस के नेत्री तुम्हें किया तो महातमा गांधी जी के नेत्री तुम्हें किया व्यक्तिगर्स सत्याग्रा और यही व्यक्तिगर्स सत्याग्रा दिल्ली चलो अंदोलन के नाम से जाना गया आरंब कहां से हुआ पवनार महाराष्ट से पूछा जाता है क्वेश्चन प्रथम सत्याग्रही कौन थे और उसके बाद सत्याग्रही कौन बने तो जान लिजएगा प्रथम सत्यागरही थे आचार विनोबा भावे और दुति शत्यागरही थे पंडिश जवाला लेरू सत्यागरह जो यह था आरंभ क्यूं हुआ अंदोलन तो सत्यागरह आंदोलन आरंभ हुआ है अगस्ट प्रस्ताव के विरोध में कांग्रेस अपने को अलग दिखाना चाह रही इसलिए अगस्ट प्रस्ताव लाई है और इस अगस्ट प्रस्ताव के माध्यम से वो नारा भी दे रही है ना कोई भाई ना कोई पाई और उसने बता दिया कि कांग्रेस किसी भी तरीके से ब्रिटिश सरकार के साथ नहीं है और अगस्ट प्रस्ताओं के पच्छ में नहीं है इसका मतलब अब अगस्ट प्रस्ताओं समाप्त हुआ है और अगस्ट प्रस्ताओं के समाप्त होने पर ब्रिटिस सरकार ने फिर से भारतियों को आपस में मिलाने के लिए तता भारतियों के लिए एक संविधान सभा के गठन की बात करने के लिए क्रिप्स मिशन 1942 भारत भेजा क्या भेजा क्रिप्स मिशन 1942 भारत भेजा और फिर क्रिप्स मिशन 1942 जो भारत आया उसकी कंडिशन देख लीजे ये किस प्रधान मंतरी के शासंकाल में पारित हुआ तो ये प्रधान मंतरी थे बिश्टन चर्चिल जी जिनके नेतरित में क्रिप्स मिशन भारत आया जिनके न सरिस्टेफर्ड कृप्स की अध्यचता में 1942 में एक मिशन भारत आया जो क्रिप्स मिशन 1942 कहलाया क्वेश्टन पूछा जाता है क्रिप्स मिशन 1942 भारत कब आया 23 मार्च 1942 को भारत में आया और कर दिया 30 मार्च 1942 को दिया इसकी घोशड़ा हुई है 11 मार्च 1942 को ब्रिटिस संसद में कृप्स मिशन सर इस्टेफर्ड कृप्स के नेत्रित में 23 मार्च 1942 को भारत भेजा गया है और ऐसे कृप्स मिशन ने अपने मिशन की रिपोर्ट 30 मार्च 1942 को दी जिसमें 9 प्राउधान दिये क्या क्या दिये तो इसमें इनोंने कहा दुति विश्युद की समाप्ती के बाद एक निर्वाचित संविधान सभा इस्थापित की जाएगी जो क्या करेगी भारत के लिए संविधान का निर्मार करेगी फिर क्या कहा रहे हैं ऐसे निर्वाचित संविधान सभा में भारतिय राजियों के सभी प्रतिनिदी शामिल होंगे फिर क्या कहा गया है इसके प्रावधान में और चीज़े कही गई और कहा गया है देशी रियास्तों को छूट होगी कि वह ऐसे क्रिप्शमिसन की बातों को माने अन्य था ना माने सभी दलो द्वारा क्या कर दिया गया इसको आस्विकार कर दिया गया सभी दलो द्वारा इसको अस्विकार कर दिया गया कांग्रेज ने देखा कि देशी रियास्तों को छूट होगी और सभी राजयों को इसमें शामिल कर दिया जाएगा इससे क्या होगा देश में विभाजन हो सकता है देश में विभाजन हो सकता है और अगर फिर मुस्लिम ली इसका बहिस्कार कर दिया यानि भारत के सभी दलोद्वारा क्रिप्स मिशन का बहिस्कार किया गया और इस पर आलोचना की गई क्रिप्स मिशन पर आलोचना की गई महात्मा गांधी जी ने इसकी आलोचना में क्या कहा यह दिवालिया बैंक के नाम उत्तर दिनांकित चेक है यह दिवालिया बैंक के नाम उत्तर दिनांकित चेक है अर्थाद ? ये पोस्ट डेटेड चिक किस की संध्यादी ? एपोस्ट डेटेड चिक की संध्यादी ? महत्मा गान जी जी ने किसे कृप्स को ? ये बहुत उंपॉटनीट हो और कही बार ये question पुछा गया है कई बार ये question पूछा गया है पंडी जवाहालाल लेहरू ने इसे क्या कहा? एक दूबते हुए बैंक के नाम उत्तर दिनांकी चेक एक दूबते हुए बैंक के नाम उत्तर दिनांकी चेक की संग्यादी है पंडी जवाहलाल नेहरू ने पोश डेटेड चेक अपान क्राशिंग बैंक एक दूबते है अथवाट तूटते हुए दोनों नाम होता है दूबते है अथवाट तूटते हुए बैंक के नाम उत्तर दिनांकी चेक की संग्याद किस ने दिये पंडी जवाहलाल नेरू ने दिये पट्टाभी शीता रमया जी ने इसे अगस्त प्रस्ताव का संसकरण मात्र कहा है बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा अगस्त प्रस्ताव को क्या कहा है क्रिप्स मिशन पर इतनी आलोचन आए किसने की महात्मा गांधी जी ने वी क्वेस्टन हमेशा पूछा जाता है एक पोस्ट डेटेड चेक ये संग्या किसने दी है एक उत्तर दिनांकी चेक की संग्या दिया है बहात्मा गांधी जी ने पंडी जवाल लाल नेरु जी ने क्या कहा है पंडी जवाल लाल नेरु जी ने कहा प्राहधानों को ही इधोदर परिवर्थित करके हमें पुनाद दे दिया है फिर अगस्त प्रस्ताव कैंसिल हो गया हो जैसे ही अगस्त प्रस्ताव कैंसिल हुआ घटना घट गई पृटिस में 1945 की 1945 में पहली बार क्या होता है बिष्टन चर्चिल के नेत्रित वाली जो सरकार थी वो हड़ती है पहली बार Labour Party की सरकार सता में आही और Labour Party की सरकार बड़ी उधार थी उधार भी थी दो कारण थे एक तो उधार थी तो उनको ये भी पता था कि जिस प्रकार हम उदारवादी यानि हम मध्यमवर्गी लोग लेबर पार्टी ब्रिटिस में इस प्रकार सोसर देख रहे हैं और परिशान है उसी प्रकार भारती जन्ता भी जन्मानस भी ब्रिटिस सरकार से परिशान है दूसरा विश्यों के अन्य देशों में दुति विश् लोटे जैसा कि सब लोट रहें तो ये भी दबाव क्या कर रहा है ये भी दबाव इनको मजबूर कर रहा है भारत को स्वतंत्र दिलाने के लिए तो देखिए कैबिनेट मिशन क्या कर रहा है कैबिनेट मिशन 1946 ने क्या कहा कैबिनेट मिशन 1946 जिस सवेब पारित हुआ तातकालिन प्रधान मंत्री कौन थे तो तातकालिन प्रधान मंत्री थे कुंनं थेू ? क्लीमेंट एटली कौनं थे ? क्लीमेंट एटली जिनके नेतरित मेजन के नेतरित रु से पारित मार्च आपान थे गई पंद रहमार्च उननीज सो छी आलीस को कैविनेट मिशन की गोशड़ा ब्रिटी संसद में की गई और कहा गया यह तीन सदसी कैविनेट मिशन होगा सवाल यह है कैविनेट Mau see केबिनेट मिशन क्यों कहा जाता है क्योंकि केबिनेट मिशन के सभी सदस्य केबिनेट के थे इसलिए इसको नाम ही दे दिया गया केबिनेट कोई एक इसका मुख्य नहीं था केबिनेट के तीनों सदस्य थे इसलिए पहली बार कोई ऐसा मिशन है जिसे नाम दिया गया केबिन लाड पैथिक लारेंस जो की ताथकालीन भारती है सचीव थे ताथकालीन भारत सचीव के पड़ पर थे सर इस्टेफर्ड कृप्स तीन सदसी के बिनिट मिशन है पहले सदसी कौन है सर इस्टेफर्ड कृप्स जो की व्यापार बोर्ड के अध्यच है लाड पैथिक लारेंस दूसरे सदसे हैं जो कि ताथकाली भारत सचिम है और एवी एलेक्जेंडर जो कि तीसरे सदसे हैं और ये नव शेना मंत्री है नव शेना अध्यक्षे क्लियर है ये तीन सदसी कैबिनेट इविशन भारत कप पहुचा 24 मार्च 1946 को 23 मार्च 1942 को कैबिनेट पहुचा था 24 मार्च 1946 को कौन आया है कैबिनेट आया है 16 माई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपना रिपोर्ट पारिद किया है 16 माई 1944 को cabinet mission ने अपना report पारित किया है cabinet mission के प्रावधान क्या क्या थे cabinet mission के प्रावधान थे British भारत तथा देशे रियास्तों को मिला कर एक भारती शंग का निर्मार किया जाएगा क्या कहा गया cabinet mission के द्वारा कहा गया कि भारत में एक संविधान निर्मार के लिए संविधान संग का भारती संग का निर्मार किया जाएगा जो किस से निर्मित होगी तो जो ब्रिटिस भारत के द्वारा और देशी रियास्तों को मिला कर निर्मित की जाएगी जो देशी रियासय तो विटिस भारत को मिला कर निर्मित की जाएगी। संग के विशय को छोड़कर यानि याद रखेगा। रच्छा, विदेश, आयात, निर्याद। जो संग के विशय को छोड़कर बाकि सारे प्रांती विशय और अवसिष्ट सक्निया किसमें समाहित तो कहा गिए ये सभी समाहित होंगी केंद्र में जो ये संग होगा जिस संग का निर्माड किया गया उस संग के लिए कहा गया कि संग के विशे को छोड़कर से सभी विशे इसी संग में समाहित होंगी क्लियर है जो इन दोनों को मिलाकर बनेगी फिर क्या कहा गया ऐसा संग ऐसी भारती सम्विधान सभा का निर्माड किसके द्वारा होगा तो कहा गया भारती सम्विधान सभा का निर्माड प्रांती विधान सभा सदस्यों द्वारा आप प्रत्य चुनाव प्रडाली द्वारा होगा प्रांती विधान सभा सदस्यों द्वारा सम्विधान सभा के सदस्यों का अप्रत्यच निर्वाचन प्रडाली द्वारा चुनाव कराया जाएगा यानि अगर सवाल पूछा जाए कि भारती सम्विधान सभा जो की सम्विधान का निर्मार करती है इनके सदस्यों का निर्वाचन कैसे हुआ, इनके सदस्यों का निर्वाचन हुआ, अब प्रतिच निर्वाचन प्रडाली द्वारा, किस ने किया, प्रांती विधान सभा के सदस्यों ने किया, प्रतेक 10 लाग की जनसंख्या पर एक प्रतिनी धिका चैन किया गया प्रतेक 10 लाग की जनसंख्या पर एक प्रतिनी धिका चैन किया गया प्रतेक समुदाई के प्रतिनी धिका बहुत इंपॉर्टेंट है 1946 इसी पर पूरी समविधान सभा अधारी है प्रतेक समुदाय के प्रतिनिरी विधान मंडल में अपने समुदाय के सदस्यों द्वारा ही निर्वाचित होंगे मुसलिम समुदाय अपने मुसलिम प्रतिनिरी का चेहन करेगा सिख समुदाय अपने सिख प्रतिनिरी का चेहन करेगा इनके अलावा सामान्य समुदाय भी होगा सामान्य समुदाय मुस्लिम समुदाय और और शिख समुदाय है यानि इन 3-0 प्रकार के समदायों को क्या कहा गया कि चोभी भारती सम्विधान सभा के प्रतिनी दियोंगे अपने अपने समुदायों के द्वारा चैनीद निर्वाचित किये जाएंगे देशी रियासतों का चयन उनकी स्वेच्छा पर निर्भड था और जान लीजे अंग्रेज जाते जाते ब्रिटिस सरकार यानि ब्रिटिसर्स जाते जाते यही एक पॉइंट जो था विभाजन का देखर चले गए जिसे राजियों का एकी करण करते समय बड़ के निर्मार का पटल है क्लियर हुआ यहां तक जो हम लोग ने संविधान सभा पढ़ा जो हम लोग ने संविधान सभा पर महतुपूर्द चर्चा की यह क्लियर हुआ अब आप इक चीज समझ लीजिए कि जब हम इसके आगे आएंगे अगले लेक्चर में हम लोग क्या पुछा जाता है और कि इनका कहां से निर्वाचन हुआ इन सब पर हम लोग चर्चा करेंगे अगले लेक्चर में तो प्लीज फिर से बता दू कि जो को आप हमारे वीडियो के नीचे जो लिंक होती उसको टच करें और प्रवेस प्रक्रिया आरंबे वहां पर देख लें औ कि जितने ज्यादा से ज्यादा मात्रा में हमसे हो सके अच्छा सा अच्छा फैक्ट आपको दिया जाए तो फिर क्या कि आजाए अगले लेक्चर में देखा जाए इसके आगे की कड़ी को कि सम्विरान सभा कि इस प्रकार अपने निर्वाचन की पद्धत को आगे बढ़ा Thank you so much.